राधे राधे एवरीवन, जय माता दी। आज की वीडियो में मैं आपको नवरात्रि पूजा की सरल और संपूर्ण विधि बताऊंगी। साथ में ही आपके सभी प्रश्नों के जवाब भी मिल जाएंगे। और नवरात्रि के दिन सबसे पहले सुबह सुबह स्नान आदि करने के बाद एक चौकी लगा लेंगे। चौकी हम पूर्व दिशा की तरफ लगाएंगे और चौकी पर लाल या पीले रंग का कोई भी हम वस्त्र बिछा लेंगे। इसके बाद आपके पास माता रानी की कोई भी मूर्ति है अथवा फोटो है या तस्वीर है, हम उसको विराजमान कर लेंगे। जो भी माता रानी का स्वरूप आपके पास है उसे विराजमान कर लेंगे। उसके बाद में हमें कलश की स्थापना करनी होती है। तो कलश के कंठ पर मौली अथवा कलावा बांध देंगे। आप कलश मिट्टी का, पीतल का या तांबे का किसी का भी ले सकते हैं। इसके बाद कलश में हम थोड़ा सा गंगा जल डालेंगे और उसके बाद में हम शुद्ध जल से उसको कंठ तक भर देंगे। इसके बाद कलश में एक हल्दी डालेंगे, एक सुपारी डालेंगे, एक सिक्का डालेंगे और थोड़े से चावल डालेंगे और फूल के कुछ पत्ते डालकर हम कलश को तैयार कर लेंगे। इसके बाद में माता रानी के सीधे हाथ की तरफ थोड़े से चावल रखेंगे और अष्टदल कमल बनाएंगे। इसके बाद हम कलश की स्थापना करेंगे। कलश को चावलों के ऊपर रख देंगे और चावलों से भरी कटोरी एक कलश के ऊपर रखेंगे। इसके बाद हमें आम के या अशोका के पत्ते लेने हैं। आप पाँच या सात अशोका के पत्ते ले सकते हैं। उन पर हम रोली और चंदन से तिलक कर लेंगे और कलश पर सजा देंगे। तो इस तरह से माता रानी के सीधे हाथ की तरफ हमें कलश की स्थापना करनी होती है। कलश पर हम पूर्ण स्वास्तिक बनाएंगे। आप रोली से या चंदन से किसी से भी स्वास्तिक बना सकते हैं। इसके बाद में हम पानी वाला नारियल लेंगे, यानी जटा वाला नारियल। उस पर हम कलावा या फिर लाल रंग की कोई भी आप चुनरी नारियल के ऊपर लपेट सकते हैं। इसके बाद चुनरी के ऊपर हम कलावा लपेट देंगे, जिससे जो चुनरी है वो खुले ना। इसके बाद में कलश पर हम नारियल सजा देंगे और नारियल का मुख अपनी तरफ करेंगे। तो इस तरह से हमारे कलश की स्थापना हो चुकी है। तो अब हम ज्वारे बोएंगे। आप किसी बर्तन या मिट्टी का कोई भी बर्तन ले सकते हैं। मैंने यहाँ पर एक मिट्टी का पात्र ले लिया है, उसमें मिट्टी भर ली है और इस तरह से हमें ज्वारे बोने होते हैं। आप चाहें तो गेहूं जो होते हैं उनको भी बो सकते हैं। जैसे भी आपके यहाँ ज्वारे या गेहूं बोए जाते हैं आप उनको उगा सकते हैं। अगर आप ज्वारे बो रहे हैं तो आप एक नाइट पहले इनको पानी में भिगो दीजिएगा। अगले दिन जब आप बोएंगे तो आपके जो ज्वारे हैं वो अच्छे उगेंगे। जिस भी पात्र में आपने ज्वारे बोए हैं उस पर हम चंदन और रोली से तिलक कर देंगे। उसके बाद में हम गणेश जी की स्थापना करेंगे। तो थोड़े से चावल रखकर हम भगवान गणेश जी को विराजमान करेंगे। जो आपके घर के मंदिर में गणेश जी हैं हम उन्हीं को विराजमान कर लेंगे चौकी पर। अगर आप नवग्रह की पूजा अर्चना करते हैं तो नवग्रह की स्थापना कर सकते हैं। कुछ लोग नवग्रह की स्थापना करते हैं और कुछ लोग नहीं करते हैं। अगर आप नवग्रह की स्थापना करना चाहते हैं तो हम थोड़े से चावल रखेंगे, उनके ऊपर सुपारी रखकर हम नवग्रह की स्थापना कर लेंगे। तो थोड़े थोड़े चावलों की हमें नौ ढेरी बनानी होती है, उनके ऊपर नौ सुपारी रखनी होती है। इस तरह से हमारे नवरात्रों में नवग्रह की स्थापना हो जाती है।
तो इस तरह से नवरात्रि के पहले दिन सुबह सुबह हमें चौकी लगा लेनी है और स्थापना कर लेनी है। स्थापना के बाद में चौकी हमें बिल्कुल भी हिलानी डुलानी नहीं है। जहाँ पर भी हमने चौकी लगाई है प्रतिदिन हमें पूरे नौ दिन तक वहीं पर पूजा अर्चना करनी है। तो अब हम सभी को स्नान ध्यान कराएंगे, यानी जल के छींटे लगाते हुए हम यहाँ पर शुद्धिकरण करेंगे। तो अब आप अखंड जोत जलाना चाहते हैं तो यहाँ पर अखंड जोत जला सकते हो। तो मैं यहाँ पर सिंपल दिया जलाऊंगी और अगर आप अखंड दिया जलाना चाहते हैं तो आपको आरती के लिए अलग से दिया जलाना होगा। तो अब हम एक देसी घी का दिया जला लेंगे। सभी को यहाँ पर वस्त्र स्वरूपी कलावा समर्पित करेंगे। माता रानी को चुनरी उड़ा देंगे और नवग्रह को हम सभी को कलावा समर्पित करेंगे। इसके बाद सभी को रोली से तिलक करेंगे। कलश पर हमने पहले ही पूर्ण स्वास्तिक बना दिया है नवग्रह, और जो हमने नवग्रह की स्थापना की है उन पर हम सूखी रोली से तिलक करेंगे जिससे वो हिले ना। इसके बाद सभी को फूल समर्पित करेंगे। गणेश भगवान को, माता रानी को लाल रंग के फूल समर्पित करेंगे, क्योंकि माता रानी को लाल रंग के फूल अति प्रिय हैं। तो माता रानी को लाल रंग के फूल आप ज़रूर से समर्पित करें। इसके बाद माता रानी को हम श्रृंगार का सामान समर्पित करेंगे। तो सोलह श्रृंगार भी आप समर्पित कर सकते हैं या आप पाँच, सात, नौ जितनी भी आपका सामर्थ्य है आप उस हिसाब से माता रानी को श्रृंगार समर्पित कर सकते हैं। सभी को दक्षिणा समर्पित करेंगे। तो माता रानी को पहले नौ दिनों में आप पान समर्पित कर सकते हैं। माता रानी को पहले दिन पान पर भोग समर्पित किया जाता है। तो देखिए पान ले लेंगे हम, पान पर एक सुपारी रखेंगे, दो लौंग रखेंगे, दो इलायची रखेंगे और बतासा रखेंगे, तब हम माता रानी को भोग समर्पित करेंगे। अगर पान नहीं है तो आप सिर्फ आप माता रानी को बतासे का भी भोग समर्पित कर सकते हैं। बतासे में हम दो लौंग रख देंगे और माता रानी को भोग समर्पित करेंगे। साथ में ही हम पंचमेवा यहाँ पर भोग में समर्पित करेंगे। इसके बाद में माता रानी को फल समर्पित करेंगे। तो जो ऋतु अनुसार जो भी आपको फल मिल जाते हैं भोग में वो समर्पित कर सकते हैं। अगर आप माता रानी की नवरात्रों की कथा सुनना चाहते हैं तो वो सुन सकते हैं या दुर्गा सप्तशती का पाठ कर सकते हैं। और दक्षिणा आप चाहें तो नवरात्रि के पहले दिन समर्पित कर सकते हैं या लास्ट के दिन भी आप दक्षिणा समर्पित कर सकते हैं। अगर आप पहले दिन दक्षिणा समर्पित कर रहे हैं तो आप चौकी पर पूरे नौ दिनों तक वहीं रखी रहने देनी है। इसके बाद में अब हम छोटा सा हवन करेंगे। तो आप कोई भी बर्तन ले लीजिएगा हवन करने के लिए, उसमें आप हवन कर सकते हैं। दो लौंग ले लेंगे, लौंग को घी में डुबोकर हम हवन में चढ़ा देंगे। लौंग हमें साबुत लेनी है, उन पर फूल होना चाहिए, टूटी हुई बिल्कुल भी नहीं लेनी है हमें लौंग। अब हम बतासे चढ़ाएंगे, मेवा समर्पित करेंगे, सामग्री चढ़ाएंगे, गुग्गुर भी चढ़ाएंगे और अंत में जल के छींटे लगाकर हम हवन को पूर्ण करेंगे। इसके बाद हम धूप दीप जलाएंगे और आरती। तो सबसे पहले हम गणेश भगवान की आरती करेंगे, उसके बाद में माता रानी की आरती करेंगे। आरती करने के बाद हाथ जोड़कर पूजा में रही कमियों के लिए क्षमा याचना करेंगे और अपनी मनोकामनाओं को पूरा करने के लिए माता रानी से प्रार्थना करेंगे। जो जल का लोटा है वो सूर्य भगवान को हम अर्घ दे देंगे। तो इस तरह से हमारी जो पहले दिन की पूजा है वो पूर्ण हो जाएगी। नवरात्रि की सरल पूजा विधि अगर आपको पसंद आई हो, थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगा हो वीडियो, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा।
साथ ही त्योहारों से जुड़ी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। फिर मिलते हैं अगली किसी और वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को राधे राधे, जय माता दी।